नमस्कार, मैं हूं आंचल और आप देख रहे हैं db live. पांच राज्यों के चुनावी परिणाम आते ही इस बात पर चर्चा शुरू हो गई कि पार्टियों के हार और जीत का कारण क्या रहा। मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में बीजेपी बहुमत हासिल कर पाई तो इसके पीछे मुख्य वजह क्या रही? तो वहीं तेलंगाना में Congress की बम्पर जीत के कारणों पर भी चर्चा हो रही है, लेकिन सबसे ज्यादा चर्चा इस बात पर हो रही है कि Congress के हाथ से कैसे राजस्थान और छत्तीसगढ़ जैसा राज्य चला गया। मध्य प्रदेश में जहां Congress पहले से ही अपनी जीत को लेकर आश्वस्त थी, वहां उसे कैसे करारी हार मिली, क्या-क्या कमियां रही Congress के अंदर, क्या-क्या सुधार की जरूरत है Congress को, इन सभी सवालों के जवाब कई सारे हैं, लेकिन एक जवाब जो सबसे ज्यादा कॉमन है वो है संगठन। जी हाँ, संगठन। कहीं ना कहीं Congress का संगठन कमजोर पड़ा, जिसकी वजह से Congress को तीन राज्यों में हार का सामना करना पड़ा। अब यहाँ राजनीतिक गलियारों में इस बात पर चर्चा हो रही है कि अगर Congress को 2024 का मुकाबला जीतना है तो उसे संगठन मजबूत करना ही पड़ेगा। जो काम Congress ने कर्नाटक में किया, तेलंगाना में किया, वही उसे उत्तर भारत में भी करना ही पड़ेगा और इसके लिए Congress को Dk Shivakumar को उत्तर भारत की जिम्मेदारी देनी होगी। लोगों का यह भी मानना है कि अब Congress की नैया Dk Shivakumar ही पार लगा सकते हैं। अब ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि Dk Shivakumar ही हैं जिन्होंने अमित शाह की रणनीति को पूरी तरीके से ध्वस्त किया। अमित शाह, जिन्हें 2014 लोकसभा चुनाव से एक साल से भी कम समय पहले यानी कि 12 जून 2013 को उत्तर प्रदेश में भाजपा के अभियान का प्रभारी बनाया गया और फिर उन्होंने 2014 में यूपी में जो किया वो इतिहास ही है, आप सभी जानते हैं। और उन्हीं अमित शाह को Dk Shivakumar ने कर्नाटक में पटकनी दे दी। सारी रणनीति शाह की विफल हो गई और इससे ये साबित भी हो गया कि Dk Shivakumar अमित शाह से बेहतर रणनीतिकार हैं। परसेप्शन, पैसा और पावर को कैसे मैनेज करना है वो दक्षिण का द्वार कहे जाने वाले कर्नाटक के विधानसभा चुनाव में शिवकुमार दिखा चुके हैं। वहीं बात तो इस पर भी चल रही है कि महज 23 साल की उम्र में देवगौड़ा जैसे दिग्गज को चुनावी पसीने लाने वाले Congress के हनुमान को अगर पूरे साउथ के साथ साथ यूपी का प्रभार दे दिया जाए तो यूपी में कमाल दिखा सकते हैं और साउथ में बीजेपी को शून्य पर ला सकते हैं। जी हाँ, किस्सा 1985 का है। कर्नाटक में विधानसभा चुनाव था। चार बार के एमएलए और दो बार विधानसभा में विपक्ष के नेता रहे एचडी देवगौड़ा सातनूर सीट से चुनाव लड़ रहे थे। Congress ने देवगौड़ा के सामने 23 साल के नौजवान लड़के को खड़ा कर दिया। राजनीति में कोई अनुभव न होने के बावजूद उस लड़के ने देवगौड़ा को कड़ी टक्कर दी। महज पंद्रह हजार वोट से चुनाव वो हार गया, लेकिन देवगौड़ा के पसीने छुड़ाने वाला वो लड़का Dk Shivakumar Congress के बड़े नेताओं के करीब आ गया। और आज भी अगर कर्नाटक में Congress 135 सीटों पर जीती है तो वो भी Dk Shivakumar की ही रणनीति के बदौलत।
माना तो यह भी जा रहा है कि तेलंगाना में भले ही राहुल और रेवंत जमीन पर लड़ाई लड़ रहे हों, लेकिन मैनेजमेंट में हाथ Dk Shivakumar का ही था। लोगों का मानना यह भी है कि बहुत सालों के बाद Congress को एक ऐसा जुझारू और दबंग नेता मिला है जो विचारधारा के प्रति पूरी तरह से समर्पित है। Dk Shivakumar जेल जा चुके हैं और बीजेपी ने उनको परेशान करने में कोई कसर नहीं छोड़ी है, लेकिन बावजूद इसके लगातार वो बीजेपी को मात देते आ रहे हैं। इसीलिए अब अगर Congress को किसी की जरूरत है तो वो है Dk Shivakumar, जो साउथ में तो कमाल दिखा ही सकते हैं, उत्तर भारत में भी Congress के लिए नई रणनीति तैयार कर सकते हैं। बहरहाल देखते रहिए dblive, मैं आंचल।